साथियों, libreoffice में हमने स्टार्ट कर दिया है calc spreadsheet, जिसको हमने इंट्रोडक्शन करवाया था लास्ट वीडियो में। अब हम आगे बढ़ते हुए इसके जितने मीनू है उन मीनू में जो ऑप्शन नए हैं और जो काम के ऑप्शन है उनको जानेंगे विद शॉर्ट की। तो इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji चैनल। तो चलिए सीख लेते हैं। तो लास्ट वीडियो में हमने आपका इंट्रोडक्शन करवाया था libreoffice की calc spreadsheet से। अब इसके कुछ ऑप्शन के बारे में जान लेते हैं। जैसे कि सबसे पहले हमारे पास मीनू दिए हुए हैं। इन मीनू में File menu के अंदर हमको ज़्यादा कुछ समझाने की ज़रूरत नहीं है, हम राइटर के अंदर बता चुके हैं, लगभग वही ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेंगे। फाइल ओपन करनी है, न्यू फाइल क्रिएट करनी है, फाइल को क्लोज करना है, file save, save as, print या एक्सपोर्ट करना है, इस तरीके के ऑप्शन आपको स्प्रेडशीट के अंदर भी यही मिलेंगे। बेस डाटाबेस यूज़ करेंगे तो उसमें भी यही मिलेंगे। अब चलते हैं Edit के अंदर। Edit के अंदर आपको मिल रहा है यहाँ पे undo, redo, cut, copy, paste, repeat या Paste Special. अब यहाँ पे Paste Special के ऊपर आते हैं हम। एक तो नॉर्मल पेस्ट, हम कोई भी डाटा कॉपी करते हैं, ठीक है, हमने यहाँ से इस डाटा को कॉपी करना है, हमने सीरियल नंबर कॉपी करना है या फिर हमने सिर्फ हेडिंग रो कॉपी करनी है, तो डायरेक्ट हम कंट्रोल सी करके और कंट्रोल we कर लेते हैं, पेस्ट हो जाता है। ठीक है, वापस अंडू करते हैं इसको। हमने इस प्रकार से पेस्ट नहीं करना है, हमने पेस्ट करना है। देखो यहाँ पे मैंने फॉर्मूला लगाया हुआ है, मैंने इसकी इसकी मल्टीप्लाई की हुई है, है ना। मैं चाहूँ कि इसको कॉपी करके कहीं पे पेस्ट करना है, लेकिन वहाँ पे फॉर्मूला नहीं जाना चाहिए। जो भी हमारे पास ये वैल्यू है एज it is value रहनी चाहिए। तब हम इसको कॉपी करेंगे कंट्रोल सी और पेस्ट नहीं करेंगे, हम करेंगे Paste Special. Edit में जाएंगे, Paste Special के अंदर और लास्ट में देखो एक और मिल रहा है आपको Paste Special, control shift V हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमने क्या पेस्ट करना है, हमने ओनली वैल्यू पेस्ट करनी है, वैल्यू एंड फॉर्मूला पेस्ट करना है या फॉर्मूला पेस्ट करना है खाली। इस तरह के ऑप्शन आपको मिलते चले जाएंगे। आपने यहाँ पे सिर्फ वैल्यू का ऑप्शन चुनना है, हमने वैल्यू ही पेस्ट करनी है और कहाँ पे पेस्ट करनी है, ये सिलेक्शन मेरा यहाँ पे है तो इसी जगह वैल्यू पेस्ट हो जाएगी। एक बार मैं इसको कैंसिल करता हूँ और यहाँ पे कर्सर को छोड़ता हूँ। अब मैं आता हूँ यहाँ पे और करता हूँ Paste Special और वैल्यू पे क्लिक करेंगे हमें वैल्यू ओनली। देन यहाँ पे जो डाटा हमारा ये पेस्ट हुआ है, यहाँ पे देखो आपको फॉर्मूला नज़र नहीं आएगा, ओनली वैल्यू पेस्ट होंगी। अब इसमें से भी हम वैल्यू भी हमारे पास दो तरीके की है, एक तो नंबर्स हैं और टेक्स्ट है। हम चाहें सिर्फ टेक्स्ट पेस्ट करना है या सिर्फ नंबर पेस्ट करने हैं, तब वो ऑप्शन भी हम ले सकते हैं। उसके लिए हम फिर से Edit में जाएंगे और Paste Special के अंदर देखो यहाँ पे बाहर ही आपको मिल जाएंगे paste only text, paste only numbers या पेस्ट ओनली फॉर्मूला। हम एक बार टेक्स्ट पे ही क्लिक करते हैं, देन यहाँ पे देखो जो हमारे पास टेक्स्ट होगा वही पेस्ट होगा, बाकी नंबर्स और फॉर्मूला पेस्ट नहीं होंगे।
या फिर हमको Transposed करना है अपने डाटा को, तब भी हम Paste Special से कर सकते हैं। Transposed यानी कि हमारे पास जो आप रिकॉर्ड देख रहे हैं, ये रिकॉर्ड इस प्रकार से डले हुए हैं, मैंगो, एप्पल, बनाना, पपाया, और फील्ड हमारी ऐसे वर्टिकल है। काफ़ी बड़ा डाटा है और हमने उसको Transposed करना है कि जो हमारी फील्ड है वो हमारी रिकॉर्ड में आ जाए और रिकॉर्ड हमारे फील्ड में चले जाएं। इस प्रकार से डाटा को Transposed करना है। तब हम वापस से इसको कॉपी करेंगे और जहाँ भी आपने इसको Transposed कराना है, इसी सीट में या फिर दूसरी सीट में कहीं पे Transposed कराना है, तो मैं यहीं पे कर लेता हूँ Transposed, जिससे कि आपको पता भी चलता रहेगा। हम यहाँ पे आएंगे, Edit के अंदर जाएंगे, Paste Special के अंदर, और यहाँ मिल रहा है आपको पेस्ट Transposed, इस पर क्लिक कर देंगे तो हमारा डाटा अब Transposed होके यहाँ पे आएगा। देखो सीरियल नंबर ऊपर चले गए, उसके बाद जो हमारी जितनी भी फील्ड थी वो यहाँ पे आपको रिकॉर्ड में नज़र आएंगी और इस प्रकार से आपके रिकॉर्ड नज़र आएंगे। इनको आप एडजस्ट कर लें, इनका अलाइनमेंट सेट कर लें। इसमें खाली एक परेशानी रहेगी, आप यहाँ तो जो भी चेंजमेंट करेंगे, मैं यहाँ पे देखो 4 डालता हूँ, देन देखो फॉर्मूला काम कर रहा है, लेकिन इधर अगर मैं एक रिकॉर्ड और बढ़ाता हूँ तो इधर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा अब, क्योंकि ये हमने कॉपी करके Transposed किया है। यदि हम चाहें कि यहाँ भी अगर कोई रिकॉर्ड बढ़ाएं और इधर भी वो ऑटोमेटिक बढ़े जो हमने Transposed किया है, तो उसके लिए फॉर्मूला यूज़ करते हैं हम Transposed का, जो कि आगे जब हम फॉर्मूला करवाएंगे तो उसमें आपको ज़रूर बताएंगे। राइट, वापस करते हैं इसको हम। जो मैक्सिमम यूज़ के थे या फिर ज़्यादातर एग्जाम में पूछे जाते हैं, वो Edit के अंदर सिर्फ एक ही फंक्शन था, यही नया था। बाकी हमारा वही सिलेक्शन का है, select all, select sheet, select row, column के लिए कौन से कॉलम हमने सेलेक्ट करने हैं, कौन से रो हमने सेलेक्ट करनी है, find, find replace, track change, ये सारा हम आपको राइटर के अंदर करवा चुके हैं। अब व्यू के अंदर भी हमको कुछ ज़्यादा नया देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ भी सिर्फ हमको जो भी टूल बार्स या कुछ ऑप्शन हमको शो या हाइड कराने उससे संबंधित ही हमको व्यू के अंदर देखने को मिलेंगे। अब चलते हैं Insert के अंदर। Insert में आपको कुछ एक ऑप्शन नए मिलेंगे। यहाँ पे जैसे इमेज, चार्ट, ये सेम टू सेम है। नया आपको पाइवट टेबल मिला है। पाइवट टेबल को फुल्ली डिफाइन करेंगे अलग से वीडियो में, तब आपको पता चलेगा कि पाइवट टेबल क्या है। बहुत ही पावरफुल टूल होता है पाइवट टेबल। इससे हम डाटा को एनालाइज कर सकते हैं बड़ी आसानी से, बड़ा अच्छा डैशबोर्ड तैयार कर सकते हैं। कोई मीडिया फाइल Insert करानी है, कोई अदर ऑब्जेक्ट, कोई शेप हमने Insert करानी है तो हम शेप ले सकते हैं, डिजाइनिंग कर सकते, ड्राइंग कर सकते हैं। फंक्शन अभी हम नहीं करवा रहे हैं, अभी हम सिर्फ आपको ऑप्शन बता रहे हैं कि कौन से मेन्यू में कौन सा ऑप्शन मिलेगा, या फिर आपने जिस ऑप्शन की मदद से काम करना है वो ऑप्शन कौन से मेन्यू में है। फंक्शन के अंदर आप देखोगे, मैंने बताया था लास्ट वीडियो में, कंट्रोल के साथ F2 use करेंगे तो आपके पास फंक्शन विजार्ड का एक पॉपअप ओपन हो जाएगा। यहाँ पे सारे फंक्शन आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे।
राइट। इसको फ़िलहाल मैं कैंसिल करता हूँ। उसके बाद टेक्स्ट बॉक्स लेना है या कमेंट डालना है तो कमेंट हम यहाँ से भी Insert कर सकते हैं। किसी भी सेल के ऊपर हमने कमेंट्स यूज करना है, उस सेल पे जाएंगे और हम Insert करेंगे Comment, देन हम यहाँ पे अपना Comment टाइप कर सकते हैं। यहाँ से बाहर आने के लिए एस्केप की प्रेस करेंगे तो देखो कॉर्नर में एक रेड कलर की डॉट नज़र आ रही है ना, हम जैसे ही माउस को इस सेल के ऊपर लेके जाएंगे तो हमारा Comment शो होगा। इसके अलावा हम यहीं सेल के ऊपर राइट क्लिक करके भी Comment Insert कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे Comment है तो राइट क्लिक करके मैं इस Comment करता हूँ डिलीट, देन फिर से राइट क्लिक करूँगा तो अब आपको यहाँ पे नज़र आएगा Insert Comment के लिए। हम यहाँ से भी Comment Insert कर सकते हैं। इसके अलावा एक ऑप्शन और है, Insert के अंदर हमने हाइपर लिंक लगाना है। हमने किसी Other फाइल से या इसी फाइल के अंदर किसी दूसरे डॉक्यूमेंट से दूसरी शीट के ऊपर हमने सीट दो पे जाना है। ये हमारे पास सीट नंबर दो है, हमने यहाँ पे पहुँचना है। बगैर यहाँ पे सीट पे क्लिक किए हम यहाँ पे क्लिक करें तो यहीं से हम पहुँच जाएं, या फिर कोई दूसरी फाइल ओपन करनी है तो उस लिंक पे क्लिक करके हम ओपन कर लें। बड़ा काम का फंक्शन है। Insert में जाएंगे, हम करेंगे यहाँ पे हाइपर लिंक या कंट्रोल के। Internet का कोई यूआरएल देना है, हमने कोई वेबसाइट ओपन करनी है तो हम यहाँ पे यूआरएल डाल सकते हैं। मेल का करना है तो मेल का लिंक दे सकते हैं, या फिर हमने कोई डॉक्यूमेंट्स का देना है तो डॉक्यूमेंट्स का लिंक देंगे। यहाँ पे हम पाथ चुन लेंगे किसी Other डॉक्यूमेंट्स के लिए। हम इस पिक्चर को Insert करना चाहें या इस पिक्चर को हम लिंक देना चाहें और ओके करेंगे। यहाँ पे हम उसका नाम डाल सकते हैं। सेल के अंदर मैं डाल देता हूँ फ़ोटो और इसको ओके कर देंगे। देन यहाँ पे देखो ये एक फ़ोटो यहाँ से उस फोटो का लिंक बन गया। मैं यहाँ पे जाऊँगा, ये कह रहा है control and click open hyperlink. Control के साथ हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, देन वो फोटो ओपन होके आ जाएगी। तो ये लिंक बन गया इस फोटो का। हम इस फोटो को डायरेक्ट इस लिंक से ओपन कर सकते हैं, या फिर इसी डॉक्यूमेंट में हमने कहीं पे पहुंचना है सीट दो, सीट तीन, सीट चार के ऊपर, तब हम फिर से Insert में जाएंगे और करेंगे कंट्रोल के या हाइपर लिंक पे क्लिक करेंगे, डॉक्यूमेंट्स, और इस बार हम दे देंगे टारगेट इन डॉक्यूमेंट्स। यहाँ पे जाएंगे, हम इस डॉक्यूमेंट का टारगेट देंगे। इसके अंदर देखो दो ही सीटें हैं, सीट वन और सीट टू। हमने सीट टू का लिंक देना है, अप्लाई करेंगे। सीट टू के अंदर हम इसका नाम क्या देना चाहें, इसको तो क्लोज करते हैं और नाम दे देते हैं हम यहाँ पे सीट टू, या जो भी सीट का नाम आपने ले रखा है वो सीट का नाम यहाँ पे दे सकते हैं और ओके कर देंगे। अब यहाँ पे देखो सीट दो पे हमने जाना है तो कंट्रोल के साथ सीधा यहीं पे क्लिक कर लेंगे, हम सीट दो पे पहुँच गए। इधर फिर से वापस सीट वन पे जाना है तो यहाँ भी हम एक लिंक बना देते हैं। वापस चलते हैं, Insert में जाएंगे, हाइपरलिंक और डॉक्यूमेंट्स के अंदर हम यहाँ पे कर देंगे सीट वन का अप्लाई और इधर कर देता हूँ मैं बैक।
और ओके कर देंगे। तो ये बटन हो गया हमारा बैक का। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हम फर्स्ट शीट में आ जाएंगे। तो उस बैक को हम अलग-अलग सीट पे सेम, सेम बैक का लगा देंगे और यहाँ पे अलग-अलग सीट के नाम डाल देंगे। या फिर कोई शेप Insert करके भी आप लिंक लगा सकते हैं। Insert करके हम जाएंगे किसी भी शेप के अंदर, एक शेप क्रिएट कर लेते हैं। मैं ले लेता हूँ यहाँ पे एक रेक्टेंगल। तो इस प्रकार से आप कोई भी शेप क्रिएट करके उसका भी लिंक दे सकते हैं। हम वापस से जाएंगे Insert में हाइपर लिंक के अंदर और यहाँ पे हम दे देते हैं इसी डॉक्यूमेंट्स में या कहीं दूसरी जगह पे देना है लिंक तो हम वो लिंक दे सकते हैं। यहाँ मैं इसी जगह दे देता हूँ और सीट 2 का दे देते हैं। यहाँ पे अप्लाई एंड यहाँ डाल देता हूँ मैं सीट 2, ओके। इस शेप का नाम भी दे सकते हैं हम। देखो क्लिक करते हैं वापस आ जाते हैं। फिर से मैं इस पर क्लिक करूँगा, बैक पे चले जाएंगे, फिर से इस पर क्लिक करेंगे, फिर बैक पे चले जाएंगे, है ना। इसका नाम लिख दिया तो आपको पता चलेगा ये बटन सीट 2 के लिए, क्लिक करेंगे तो सीट 2 पे आ गए, बैक सकते हैं। काफ़ी अच्छा ऑप्शन था, काफ़ी यूज़ का ऑप्शन था। फिर से हम Insert में चलते हैं। इसी प्रकार हमने कोई स्पेशल करेक्टर Insert कराने हैं या डेट फील्ड लेनी है, हमने टाइम फील्ड लेनी है या अदर कोई फील्ड Insert करानी है, हेडर फुटर, सेम ऑप्शन आपको यहाँ पे राइटर वाले ही सेम मिलेंगे। इसके बाद आ जाता है फॉर्मेट। फॉर्मेटिंग से संबंधित हमने अपने सेल की कैसी फॉर्मेट करनी है, हमने उसका अलाइनमेंट क्या रखना है, हमने नंबर फॉर्मेट क्या चुनना है, या फिर प्रत्येक रो या कॉलम की फॉर्मेटिंग हमने करनी है तो कॉलम या रो के ऊपर चले जाएंगे, उसकी हाइट कितनी रखनी है, विड्थ कितनी रखनी है। तो रो की हाइट हम मैनुअल सेट कर सकते हैं या ऑटो सेट कर सकते हैं। इसी प्रकार कॉलम की विड्थ को हमने सेट करना है, मैनुअल की विड्थ बढ़ानी है, हमने ऑटो विड्थ बढ़ानी है, किसी कॉलम या रो को हाइड कराना है, सेल को merge कराना है। ये ऑप्शन बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड ऑप्शन है। जिन्होंने माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में काम किया है और वो बाद में जब लिब्रे कैल्क स्प्रेडशीट का यूज़ करते हैं तो उनको merge का ऑप्शन ढूंढने में काफ़ी परेशानी होती है। हमने किसी भी दो या दो से ज़्यादा सेल को इकट्ठा करना है, एक बनाना है, तो हम उसको merge and center करते हैं। लेकिन यहाँ पे merge सेंटर का ऑप्शन जल्दी से नहीं मिलता, तो उसके लिए मैं बता दूं कि ये ऑप्शन यहाँ पे format menu के अंदर दिया गया है। फॉर्मेट में हम जाएंगे, आप ध्यान रखें फॉर्मेट के अंदर आपको मिलेगा merge एंड अनमर्ज के लिए हमने merge एंड सेंटर सेल करना है या फिर सिर्फ merge सेल करना है। ओके, merge करना है ओनली तो merge पे क्लिक करेंगे तो ये merge हो जाएगा। यहाँ पे हम टाइप करेंगे तो ये हमारा लेफ्ट से लाइन रहेगा। या फिर हम merge एंड सेंटर एक साथ करना चाहें तब हम merge के अंदर merge एंड सेंटर सेल पे जाएंगे और अब यहाँ पे जब भी हम कुछ टाइप करेंगे तो ये ऑटोमेटिक सेंटर से अलाइन रहेगा। इसके अलावा और देखते हैं फॉर्मेट के अंदर हमारे पास ज़्यादा कुछ नहीं है, सिर्फ एक ऑप्शन है सेल सेटिंग के लिए। उसके लिए मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, उसके लिए हम करेंगे कंट्रोल के साथ 1 तो फॉर्मेट सेल का पॉपअप ओपन हो जाएगा। इसके अंदर हमने उस सेल का कैसा फॉर्मेट करना है, सबसे पहले नंबर्स में देखते हैं हमको यहाँ पे किस प्रकार के नंबर चाहिए। हमने जो नंबर चाहिए वो रेगुलर नंबर्स में चाहिए, नंबर फॉर्मेट चाहिए, परसेंटेज में चाहिए, करेंसी में लेना है। तो हम यहाँ से चुनते चले जाएंगे। जैसे हमने करेंसी लेनी है, करेंसी हमने किस प्रकार से लेनी है वो सारे आपको यहाँ पे फॉर्मेट नज़र आएंगे। डेट चाहिए तो डेट का कैसा फॉर्मेट चाहिए आप चुन सकते हैं। टाइम लेना है तो टाइम का कैसा फॉर्मेट चाहिए। इसके अलावा फ़ॉन्ट की सेटिंग भी हमारे पास दूसरी टाइप फ़ॉन्ट के लिए, फ़ॉन्ट की क्या स्टाइल चाहिए हमको, किस तरह से हमको फ़ॉन्ट का साइज चाहिए, फ़ॉन्ट का कलर क्या चाहिए, फ़ॉन्ट पे कैसा इफेक्ट डालना है या उसका अलाइनमेंट क्या रखना है, हमने अलाइनमेंट सेट कर सकते हैं। बॉर्डर दिखाना है तो बॉर्डर किस तरीके का दिखाना है हमने सेल का, हम वहाँ से बॉर्डर चुन सकते हैं, उसकी लाइन या उसका बॉर्डर का कलर, बॉर्डर की स्टाइल और उसकी पैडिंग ले सकते हैं। जो भी स्टाइल हम चुनेंगे, मैं यहाँ से स्टाइल चुनता हूँ ये वाली, कलर दे देता हूँ मैं रेड, विड्थ जितनी रखना चाहें विड्थ रख सकते हैं और शैडो स्टाइल भी हम यहाँ से ले सकते हैं। ये सारी चीज़ें हमने ले ली, लेकिन हमने बॉर्डर लगाना कहाँ है, हमने चारों तरफ का बॉर्डर लगाना है, सेल के लेफ्ट राइट का बॉर्डर देखना है, अप डाउन का देखना है। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप देखो यहाँ पे सैंपल नज़र आएगा, ओनली अप डाउन का चाहिए या हमको चारों तरफ का चाहिए, पैडिंग सेट कर सकते हैं। और जैसे ही इसको हम ओके कर देंगे तो हमारा जो सेल सेलेक्ट था अब उसका आपको ये फॉर्मेट नज़र आएगा, राइट। फिर से करते हैं कंट्रोल वन। इसके बाद बैकग्राउंड, हम सेल की बैकग्राउंड कैसी लेना चाहें, नन बैकग्राउंड है, कलर लेना चाहें कलर चुन सकते हैं बैकग्राउंड के लिए, या सेल की प्रोटेक्शन हमने करनी है। अब प्रोटेक्शन के लिए भाई हमने पूरी सीट को प्रोटेक्ट करना है, या हमने सिर्फ जिस सेल में हमने लिखा हुआ है वो वो सेल प्रोटेक्ट करने, या फिर जिस सेल में फॉर्मूले लगे हुए हैं सिर्फ वो प्रोटेक्ट करने। तो प्रोटेक्शन का मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। फिलहाल मैं आपको इतना बता देता हूं कि यहाँ पे जो आप देख रहे हैं प्रोटेक्टेड, सिर्फ ये वाला हमारा चेक बॉक्स सेलेक्ट है। ये बाय डिफ़ॉल्ट हम इस सेल के ऊपर हैं, देखो, है ना, जबकि बाय डिफ़ॉल्ट जितने भी सेल हैं एक सीट के अंदर सभी के ऊपर ये टिक होता है। अगर हमने सिर्फ इन्हीं सेल्स को प्रोटेक्ट करना है जिनके अंदर फॉर्मूला लगा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, पहले तो सभी सेल्स का हम वो टिक मार्क हटाएंगे। उसके लिए हम कंट्रोल ए यूज़ करेंगे, वापस से हम कंट्रोल वन प्रेस करेंगे और यहाँ पे प्रोटेक्शन के अंदर इसको अनचेक करके ओके कर देंगे। अब जिसको हमने प्रोटेक्ट करना है सिर्फ उन्हीं को सेलेक्ट करना है, कंट्रोल वन प्रेस करना है और उन्हीं को हमने यहाँ पे चेक कर देना है और कर देना है ओके। अब जब सीट को प्रोटेक्ट करेंगे तो सिर्फ हमारे ये ही सेल प्रोटेक्ट होंगे, ना कि पूरी सीट प्रोटेक्ट होगी। और किस प्रकार करेंगे, कैसे हम पासवर्ड चेंज कर सकते हैं या फॉर्मूला को किस प्रकार हाइड कर सकते हैं, ये सारा हम आपको प्रोटेक्शन के एक पर्टिकुलर वीडियो में बताएंगे, राइट। तो वीडियो काफ़ी लेंदी हो रहा है तो आज की वीडियो में इतना ही, बाकी बचे हुए ऑप्शन नेक्स्ट वीडियो में कवर करते हैं, राइट। आशा करूंगा वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहें, हमारे वीडियोस को हम दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हमारे चैनल पे तो हमें सब्सक्राइब भी जरूर कर लें।